नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। यूपीपीसीएस प्री के पिछले 30 वर्षों के पेपर्स को बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ में इस चैनल के माध्यम से हम कवर कर रहे हैं, जो निश्चित रूप से आपके पीसीएस प्री के साथ साथ आरओ एआरओ एग्जाम के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। तो अब तक हम 11 पेपर्स कवर कर चुके हैं, जिसमें प्रत्येक में हमने 100 से अधिक प्रश्नों को डिस्कस किया है। ये बारहवां पेपर है और बारहवां पेपर का पहला पार्ट यानी पहले 50 प्रश्न मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिए। ये बारहवें पेपर का ही सेकंड पार्ट है। तो 50 प्रश्न तक हमने पिछली वीडियो में कवर किए थे, उससे आगे के 50 प्रश्नों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। और मैंने जैसा कि आपसे कहा था कि जिस प्रश्न की व्याख्या आपको नजर नहीं आ रही है, आप ये मान करके चलेंगे कि उस प्रश्न के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन पिछले पेपर्स में दी जा चुकी है, क्योंकि हमने अब तक लगभग 1200 के आसपास प्रश्नों को यहाँ पर कवर कर लिया है, ठीक है। तो 50 प्रश्न हमने कर लिए थे यहाँ तक, 50 से आगे इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं। तो इक्यावनवां प्रश्न है, पार्कलैंड वनस्पति ये किस प्रकार के मैदानों में पाई जाती है? तो पार्कलैंड वनस्पति विशेषता है किस प्रकार के मैदानों की? सवाना घास के जो मैदान होते हैं वहां पर पार्कलैंड वनस्पति देखने को मिलती है। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल। अब इन मरुस्थलों के बारे में जो अतिरिक्त जानकारी है मैं आपको पिछले पेपर्स में ऑलरेडी प्रोवाइड करा चुका हूँ, चाहे कालाहारी हो, चाहे गोबी मरुस्थल हो, चाहे सहारा हो, चाहे थार हो। तो अगर आप स्टार्टिंग से इसको देख रहे होंगे तो आपको इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो समय बचाएंगे और चीज़ों को रिपीट नहीं करेंगे। निम्नलिखित सागरों में किसमें सबसे ज़्यादा लवणता पाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा लवणता पाई जाती है मृत सागर में, डेड सी में। अब कैस्पियन सागर हो गया या भूमध्य सागर हो गया, लाल सागर हो गया, इनके बारे में अतिरिक्त जानकारी पिछली क्लासेस में दी जा चुकी है। अगला प्रश्न सुमेलन से जुड़ा हुआ है, मैच करना है और ये कुछ योजनाएं हैं। और जैसा कि आपने देखा होगा कि आप पिछले एक दो वर्षों के भी पेपर अगर आप देखेंगे यूपीपीसीएस के, तो पुरानी योजनाएं काफ़ी यहाँ पर पूछी जाती रही हैं। तो आपको अलग से योजनाएं पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर ये पूरी सीरीज़ आप लगा रहे हैं तो इसमें काफ़ी सारी योजनाएं आपको देखने को मिल जाएंगी जो नई हैं, पुरानी हैं, क्योंकि चीज़ें जैसे वर्तमान समय में हम इस पेपर को कर रहे हैं तो जो भी चीज़ें अप अपडेट करने की जिनको आवश्यकता है तो मैं साथ ही साथ उनको अपडेट भी करते चल रहा हूँ। यानी कुछ नई योजनाएं भी अगर आ रही हैं तो उसमें मैं इसको डालते चल रहा हूँ, ठीक है। पुरानी योजनाएं तो आपकी सारी यहाँ से कवर हो ही रही हैं। तो कृषि श्रमिक सामाजिक सुरक्षा योजना ये कब स्टार्ट की गई थी? 2001 में। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना ये 1999 में प्रारंभ की गई थी और स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना ये जो है आपकी 1997 में प्रारंभ हुई थी। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000 में शुरू हुई थी। भारत में हरित क्रांति लाने का श्रेय किसको जाता है? तो भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है एम एस स्वामीनाथन को।
अब इसके बारे में कुछ अतिरिक्त जानकारी यहाँ से देखते हैं। हरित क्रांति पहली बार 1960 के दशक में नॉर्मन बोरलॉग द्वारा शुरू की गई थी, ठीक है। इस क्रांति में उनकी भूमिका के कारण उन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ ग्रीन Revolution कहा जाता है। तो ये विश्व के संदर्भ में है, है ना। लेकिन भारत के संदर्भ में जब हम बात करेंगे कि भारत में हरित क्रांति का जनक कौन कहा जाता है, तो वो एम एस स्वामीनाथन है। और पूरे वैश्विक संदर्भ में देखेंगे तो नॉर्मन बोरलॉग को हरित क्रांति का पिता कहा जाता है और 1970 में इसके लिए उन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। कृषि लागत और मूल्य आयोग, जिसको आप संक्षेप में सी ए सी पी बोलते हैं, सी ए सी पी, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 1965 में हुई थी। कृषि लागत और मूल्य आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1965 में हुई थी। सी ए सी पी, जिसको हिंदी में बोलते हैं कृषि लागत और मूल्य आयोग, इसका पूर्ण रूप होता है अंग्रेजी में commission for agriculture cost and prices. ये 1965 में अस्तित्व में आया। कृषि लागत और मूल्य आयोग को पहले किस नाम से जाना जाता था? कृषि मूल्य आयोग के नाम से जाना जाता था। और आपसे अगर पूछा जाए कि इसका नाम commission for agriculture cost and prices कब पड़ा, तो ये 1985 में पड़ा। इससे पहले इसको क्या बोला जाता था? कृषि मूल्य आयोग, जिसकी स्थापना 1965 में हुई थी। तो सी ए सी पी की स्थापना ही 1965 में मानी जाती है, लेकिन इसका मूल नाम उस टाइम पर क्या था? कृषि मूल्य आयोग था। तो ये आप याद रखेंगे। 1985 में नाम इसका चेंज हो गया, सी ए सी पी रख दिया गया। सी ए सी पी एक विशेषज्ञ निकाय है जो आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति को अधिसूचित खरीफ की फसल के साथ साथ रबी की जो फसलें होती हैं उनके लिए एम एस पी की सिफारिश करता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है। बी I F R किससे संबंधित है? तो बी I F R ये है रुग्ण औद्योगिक इकाइयों के पुनर्निर्माण से, मतलब जो भी इंडस्ट्रियल इकाई होती है, औद्योगिक इकाई होती है और जिनकी स्थिति खराब चल रही होती है, उनका पुनर्निर्माण, उससे संबंधित है आपका बी एफ I R. इसके बारे में अतिरिक्त जानकारी यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले जानते हैं जो टर्म यूज हुआ है औद्योगिक रुग्ण इकाई। तो औद्योगिक रुग्ण इकाई क्या होती है? जो बहुत दिनों से लॉस में जा रही है, हानि में काम कर रही है। और औद्योगिक रुग्णता के संबंध में उन्नीस सौ पिचासी में नारायण दत्त तिवारी समिति की सिफारिश पर रुग्ण औद्योगिक कंपनी अधिनियम यानी सिक कंपनीज एक्ट सीका जिसको बोला जाता है, ये पारित किया गया था। किस समिति की सिफारिश पे? नारायण दत्त तिवारी समिति की सिफारिश पर 1985 में। जनवरी उन्नीस सौ सतासी में औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड यानी board of industrial and financial reconstruction, जिसी को क्या बोला जाता है संक्षेप में बी एफ I R, इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सतासी में। और कार्य करना इसने कब से स्टार्ट किया था? मई उन्नीस सौ सतासी से। यह मूलतः निजी कंपनियों की रुग्णता से संबंधित था, मतलब जो भी प्राइवेट कंपनियां होती हैं, प्राइवेट कंपनियां अगर लॉस में काम कर रही हैं, उनको बेनिफिट नहीं हो रहा है, उनकी स्थिति खराब चल रही है, तो उन्हीं से संबंधित था ये वाला जो आपका बोर्ड था, ठीक है, board of industrial and financial reconstruction.
पर दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में इसे सार्वजनिक क्षेत्र की रुग्ण इकाइयों को देखने के लिए भी बोल दिया गया, यानी स्टार्टिंग में इसका निर्माण किया गया था केवल निजी क्षेत्र की कंपनियों की रुग्णता को देखने के लिए, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे से जो पब्लिक सेक्टर की कंपनियाँ थीं उनकी देखरेख भी इसी के अंडर में कर दी गई। अगला है नाफेड किससे संबंधित है? तो नाफेड संबंधित है कृषि उत्पादों की विपणन से, ठीक है। इसके बारे में अतिरिक्त जानकारी देखते हैं। नाफेड कृषि मंत्रालय भारत सरकार के तहत एक सर्वोच्च संगठन है जो भारत में कृषि उपज के लिए विपणन सहकारी समितियों से संबंधित है। नाफेड का पूर्ण रूप क्या होता है? इसका पूर्ण रूप है भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ, इसको कहा जाता है। स्थापना इसकी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई और बहुराज्य सरकारी समितियों, समिति अधिनियम 2002 के तहत इसको रजिस्टर्ड किया गया, यानी पंजीकृत किया गया। मुख्यालय इसका न्यू दिल्ली में है और इसके अलावा दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में इसके चार रीजनल ऑफिसेज हैं, क्षेत्रीय कार्यालय हैं। इसके अलावा राज्यों और महत्वपूर्ण शहरों की राजधानियों में इसके 28 क्षेत्रीय कार्यालय और हैं। नाबार्ड एक शीर्ष वित्तीय संस्था है। अब जैसे आपने दो चीज़ें देखी, B I B I F R वाला क्वेश्चन पहली बार आया, ग्यारह प्रश्नों में ये पहली बार देखने को मिला है, लेकिन नाबार्ड की बात हो गई या नाफेड की बात हो गई तो ये काफ़ी बार अब तक दस ग्यारह पेपर जो हमने करे हैं उसमें काफ़ी बार ये पूछे जा चुके हैं, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन हैं। नाबार्ड भी रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो नाबार्ड एक शीर्ष वित्तीय संस्था है जो किसके लिए बनी है? कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए, ठीक है। इसके बारे में अतिरिक्त जानकारी देखते हैं। नाबार्ड राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक को संदर्भित करता है। श्री बी शिवरामन की अध्यक्षता में 30 मार्च उन्नीस सौ उन्यासी को एक समिति गठित की गई और उसी समिति की सिफारिश पर नाबार्ड का गठन किया गया। कब गठन किया गया इसका? 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। आरबीआई के कृषि ऋण कार्यों और तत्कालीन कृषि पुनर्वित्त और विकास निगम के पुनर्वित्त कार्यों को स्थानांतरित करके यह नाबार्ड जो है ये अस्तित्व में आया था। इसका मुख्यालय मुंबई में है और अध्यक्ष हैं इसके doctor G R Chintala. Sorry. Next question है कुछ समितियों से जुड़ा हुआ, मैचिंग करना है आपको। तो यहाँ पर इनकी ईयर मैंने ऑलरेडी लिख दी है, ज़्यादा डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं है। जैसे राघवन समिति का संबंध किससे था? ये प्रतियोगिता नीति और कानून से संबंधित थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में ये जो है समिति बनी थी। नरेश चंद्र समिति 2002 में बनी थी, ये निजी कंपनी निगमन से जुड़ी हुई थी। तारापुर समिति 1997 ये पूंजी खाते के उदारीकरण से संबंधित थी। और मासेलकर समिति 2004-5 में गठित हुई और ये नकली दवाओं के, जो भी नकली दवाओं का निर्माण किया जाता है उसकी रोकथाम से जुड़ी हुई ये समिति थी। अगला, केलकर समिति ने किस स्तर पर वार्षिक आय को वैयक्तिक आयकर से मुक्त रखने की संस्तुति करी थी? तो केलकर समिति ने एक लाख रुपए तक की आय जो थी उसको वैयक्तिक आयकर से मुक्त रखने की संस्तुति करी थी। अब यहाँ पर इसके बारे में और जानकारी देख लीजिए। विजय केलकर समिति ये 2002 में बनी थी। इसने प्रत्यक्ष करों की संरचना में सुधार के लिए अपनी संस्तुति दी थी। तो आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि विजय केलकर समिति का संबंध किससे है? प्रत्यक्ष करों की यानी डायरेक्ट टैक्सेस जो होते हैं उनके स्ट्रक्चर में सुधार से जुड़ी हुई है विजय केलकर समिति, और इसने एक लाख रुपए तक की वार्षिक आय को व्यक्तिगत आयकर से मुक्त रखने की सिफारिश करी थी।
निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक साख पर नियंत्रण रखती है। रिजर्व बैंक का पूरा का पूरा डिटेल्ड जो डेटा है वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ठीक है, पिछले पेपर में ही मैंने आपको बताया है, तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। मैं यहाँ पर उन्हीं चीज़ों की एक्सप्लेनेशन नहीं रख रहा हूँ जिनके बारे में मैं आपको पहले ही विस्तार में बता चुका हूँ, ठीक है। जो नई चीज़ें आएंगी उनको मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में एक्सप्लेन करता चलूँगा, नहीं तो मैं छोटी-छोटी चीज़ें यहाँ पर रखूँगा बस, ताकि प्रश्न को समझने में थोड़ी सी समस्या ना हो, और जो चीज़ नई आएगी उसके बारे में पूरा का पूरा एक कह सकते हैं विस्तृत व्याख्या आपको देखने को मिलेगी, जैसा कि इस पेपर में भी आपको देखने को मिल जाएगी, आगे भी आप जो है देखते रहेंगे। तो आरबीआई के बारे में हम डिटेल चर्चा कर चुके हैं। साख पर नियंत्रण करती है, मुद्रा आपूर्ति पर भी इसका कंट्रोल रहता है आरबीआई का, और रुपए के बाहरी मूल्य का नियमन करने का काम भी आरबीआई का है। लेकिन राजकोषीय घाटे पर जो फिस्कल डेफिसिट होता है बजट में, उस राजकोषीय घाटे पर आरबीआई का कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। जो राजकोषीय घाटा है इसको जो सरकार है बजट प्रस्तावों के द्वारा नियंत्रित करती है, ठीक है। जैसे बजट आता है हर साल का, तो उसमें आप देखते होंगे जो राजकोषीय घाटे का डाटा है उसमें दिया जाता है, तो इसको कंट्रोल करने का काम है सरकार का, ना कि आरबीआई का। तो भारत में राजकोषीय घाटे की जो अवधारणा थी इसको किस समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था? तो चक्रवर्ती समिति की सिफारिश पर राजकोषीय घाटे या फिस्कल डेफिसिट की अवधारणा को लागू किया गया था। कब? 1997 में, आप ये याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय निर्यात की परंपरागत वस्तु है? मतलब जो निर्यात होती ही होती है, कोई कैसी भी सिचुएशन हो लेकिन उससे भारत से निर्यात किया ही जाता है, तो परंपरागत निर्यात की वस्तु है भारत में जूट उत्पाद, ठीक है। बाकी आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि भारत चीनी का भी निर्यात करता है, लेकिन ये रेगुलर बेसिस पे नहीं है, मतलब कभी चीनी का उत्पादन कम भी हो जाता है, कभी ज़्यादा भी हो जाता है ना, या खालें वगैरह जो हो गई, जो लेदर वगैरह की बात हो रही है, तो ये भी जो है परंपरागत निर्यात की वस्तु नहीं है जिसको भारत विदेशों में बेचता हो, लेकिन जूट उत्पाद जो है वो हमेशा से ही भारत की निर्यात की परंपरागत वस्तु रही है, तो सेकंड ऑप्शन इसका सही है। निम्नांकित में से कौन सी संस्था शेयर बाजार की क्रियाओं के नियंत्रण से संबंधित है? तो शेयर मार्केट की जो भी एक्टिविटीज होती हैं उनका कंट्रोल किसके हाथ में रहता है? सेबी के हाथ में रहता है, security and exchange board of India. और सेबी के बारे में हम डिटेल में बात कर चुके हैं, एनएसएसओ के बारे में भी डिटेल में बात कर चुके हैं, आरबीआई जैसे कि मैंने आपको बताया पिछले पेपर में भी आपको इसके बारे में डिटेल जानकारी दी है। सेल, अब तो ये अलग चीज़ हो गई, स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड, तो सेल के बारे में भी, सेल भेल जो भी हैं इनके बारे में हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, तो यहाँ पर डिटेल में नहीं जाएंगे। भारत में मुक्त व्यापार क्षेत्रों की स्थापना की गई है, किसके विकास के लिए की गई है? निर्यात उद्योगों के विकास के लिए, मुक्त व्यापार क्षेत्र, ठीक है। अब इसके बारे में देखते हैं। भारत में मुक्त व्यापार क्षेत्र की स्थापना निर्यात उद्योगों के विकास के लिए की गई है, मतलब ऐसे उद्योग जो ऐसी चीज़ों का निर्माण करते हैं जिनका निर्यात किया जाता है, तो उनका निर्यात संवर्धन के लिए ही मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाए गए हैं। मुक्त व्यापार क्षेत्र होता क्या है? मुक्त, मुक्त, मुक्त व्यापार क्षेत्र वह विशेष क्षेत्र होता है जहां से वस्तुओं का निर्माण किया जाता हो, निर्यात किया जाता हो, उनकी प्रोसेसिंग करी जाती हो, प्रसंस्करण किया जाता हो, एक ही जगह पर सारी चीज़ों की सुविधा हो, तो जो विशेष क्षेत्र बन जाता है उसी को मुक्त व्यापार क्षेत्र कहते हैं। तथा यह क्षेत्र जो होता है ये कस्टम ड्यूटी कर वगैरह जो होते हैं इनसे फ्री होता है। तो जब कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी किसी चीज़ पर तो कहीं ना कहीं निर्यात को क्या मिलेगा, बढ़ावा मिलेगा। तो इसकी घोषणा कब की गई थी? विदेश व्यापार नीति 2004 से 9 के बीच में जो है इस मुक्त व्यापार क्षेत्र की अवधारणा की जो है घोषणा यहाँ पर देखने को मिलेगी। ठीक है, प्रकाश का रंग जो होता है वो किस पर निर्भर करता है? तो प्रकाश का रंग जो होता है सर तरंग दैर्ध्य पर मेनली। तो अगर आपसे पूछा जाए कि प्रकाश का रंग किस पर निर्भर करता है तो प्रकाश का रंग उसकी वेवलेंथ पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर दोनों ऑप्शन आ जाएं तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति, तो दोनों इस इन दोनों को ही आप याद रखेंगे। तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति दोनों पर ही निर्भर करता है, लेकिन प्राइमरीली देखेंगे तो आप तरंग दैर्ध्य भी यहाँ पर जो है अपने ऑप्शन में लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर दोनों दे रखी हैं तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति, तो यहाँ पर दो और तीन दोनों सही हो जाएंगे। ठीक है, समान गति से जा रहे हवाई जहाज से यदि एक बम नीचे गिराया जाता है तो बम के नीचे पहुंचने तक हवाई जहाज की स्थिति क्या रहेगी? तो जो हवाई जहाज रहेगा वो बम के ठीक ऊपर रहेगा, और क्यों रहेगा उसका कारण हम यहाँ पे जानेंगे नीचे। हवाई जहाज की स्थिति बम के ठीक ऊपर होगी क्योंकि जहाज से गिरते समय बम का जो इनिशियल वेग है वो जहाज के वेग के बराबर होगा। साथ ही बम पर गुरुत्वीय त्वरण के लगने से बम की प्रक्षेप्य गति करने से उसका पथ कैसा हो जाएगा, परवलयाकार हो जाएगा। जहाज और बम दोनों एक समान प्रारंभिक वेग से गति कर रहे हैं तथा दोनों का क्षैतिज वेग कैसा है, एक समान है, और क्षैतिज दिशा में कोई त्वरण भी कार्य नहीं कर रहा है, और बम पर गुरुत्वीय त्वरण जो है वो क्षैतिज दिशा में कार्य कर रहा है। यही कारण है कि बम के पृथ्वी से टकराते समय हवाई जहाज जो है वो ठीक बम के ऊपर उसकी अवस्थिति होगी। वायुयान के टायरों को फुलाने के लिए कौन सी गैस यूज की जाती है? तो ये नाइट्रोजन गैस यूज की जाती है। क्यों की जाती है? क्योंकि नाइट्रोजन एक अक्रिय गैस है, ठीक है, जो कि क्रिया नहीं करती है, हवा के साथ में कोई भी रिएक्शन नहीं दिखाती है। बाकी जैसे हीलियम वगैरह हो गए, हाइड्रोजन वगैरह, ये जो है सक्रिय गैस है, ये कहीं ना कहीं इनके साथ में अगर इनको भरेंगे तो कहीं ना कहीं ये रिएक्ट कर सकती हैं और इनकी वजह से उसमें जो है आग भी लग सकती है। इस वजह से अक्रिय गैस को ही यूज़ किया जाता है, नाइट्रोजन को ही यूज़ किया जाता है। कच्ची चीनी को रंग विहीन करने के लिए किस चारकोल का यूज किया जाता है? तो कच्ची चीनी को रंग विहीन करने के लिए शुगर चार वो सॉरी एनिमल चारकोल का यूज किया जाता है, जंतु चारकोल का यूज किया जाता है। जंतु चारकोल पशुओं की हड्डियों के अवायवीय दहन द्वारा तैयार किया जाता है, मतलब जो जानवरों की हड्डियां होती हैं उनका दहन किया जाता है बिना वायु की उपस्थिति में। अवायवीय दहन का मतलब है वायु की उपस्थिति के बिना उनका दहन किया जाता है। तो इसमें कार्बन जो होता है वो कितना होता है, दस प्रतिशत के आसपास होता है। जबकि लकड़ी का जो चारकोल होता है वो लकड़ी को अल्प वायु की उपस्थिति में जलाकर बनाया जाता है और इसी वजह से इसमें कार्बन की मात्रा बढ़ जाती है, सेवेंटी परसेंट इसमें कार्बन होता है। और इसका उपयोग कहाँ पे किया जाता है, ईंधन के रूप में किया जाता है, बारूद बनाने में किया जाता है, अपचायक के रूप में किया जाता है और कीटाणुनाशक के रूप में किया जाता है। किसका, लकड़ी के चारकोल का यूज, ठीक है।
जल की अस्थाई तथा स्थायी दोनों प्रकार की कठोरताएँ कैसे दूर की जा सकती हैं? तो ये आसवन विधि से इनको दूर कर सकते हैं, ठीक है। आसवन क्या होता है? किसी द्रव को वाष्पीकृत करके फिर दोबारा से ठंडा करने का जो प्रोसेस होता है उसी को बोलते हैं आसवन। कोयले की वह किस्म जिसमें कार्बन की मात्रा न्यूनतम तथा अधिकतम नमी होती है, मतलब कार्बन बहुत कम होता है और नमी ज़्यादा होती है, तो वो पीट कोयला होता है। और ये कोयले वाला क्वेश्चन है, कोयले के जितने भी प्रकार होते हैं उनको किन किन अलग अलग नामों से जाना जाता है या उनमें कार्बन की कितनी कितनी मात्रा पाई जाती है, तो इसके बारे में विस्तार से जानकारी पिछले पेपर्स में आपको मिल जाएगी। तो इस वजह से यहाँ पर मैंने इसके बारे में ज़्यादा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं डाली है। कूचुक किस पदार्थ का स्रोत है? कूचुक किस पदार्थ का स्रोत है, यानी कूचुक से क्या प्राप्त होता है? तो कूचुक से मॉर्फिन प्राप्त होता है। सुमेलन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, विटामिन के, ये नवजात शिशु को रक्त संबंधी बीमारी से संबंध है इसका। और विटामिन डी की बात करें तो इसकी कमी से रिकेट्स रोग हो जाता है, हड्डियां टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी हो जाता है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, आंखों का रोग हो जाता है, ठीक है। डायलिसिस का संबंध निम्न में से किस अंग के रोग से है? डायलिसिस किडनी का किया जाता है, वृक्क, किडनी को ही क्या बोलते हैं? वृक्क कहते हैं। मनुष्य के शरीर में रक्त की शुद्धिकरण की प्रक्रिया जो होती है उसी को डायलिसिस कहा जाता है। जब किसी कारणवश जो हमारी किडनी होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं, क्षतिग्रस्त हो जाती हैं, तो ब्लड प्यूरिफाई नहीं कर पाती हैं, साफ नहीं कर पाती हैं, तो ऐसी स्थिति में डायलाइजर का उपयोग किया जाता है, अपोहक का प्रयोग किया जाता है, जो एक तरह से कह सकते हैं आर्टिफिशियल किडनी के रूप में कार्य करता है। डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त होने वाला स्टेथोस्कोप किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। केंद्रीय धान संस्थान सेंट्रल राइस इंस्टीट्यूट जो कि कटक में है, यहाँ के वैज्ञानिकों द्वारा विश्व का प्रथम अत्युत्तम धान बनाया गया था, जिसका नामकरण हुआ था, तो किस नाम से जो है उसका नाम रखा गया था? तो इसको बोला गया था लूनी श्री। कथन है स्टेम कोशिकाओं की बृहद क्षमताओं को देखते हुए स्टेम सेल अनुसंधान अत्यंत महत्वपूर्ण हो गया है। कारण क्या है कि जो स्टेम सेल होती हैं वो एक संपूर्ण भ्रूण का निर्माण कर सकती हैं। स्टेम सेलों से एक संपूर्ण भ्रूण का क्या हो सकता है, निर्माण किया जा सकता है। तो ए और आर दोनों सही हैं और कारण जो है वो कथन की सही रूप से व्याख्या करता है। अब यहाँ पर इसके बारे में अतिरिक्त जानकारी देखेंगे। देखिए, मनुष्य का जो शरीर होता है वो असंख्य प्रकार की सेल से बना हुआ है, कोशिकाओं से बना हुआ है, और कोशिकाओं के अपने अपने क्या होते हैं, कार्य होते हैं। स्टेम कोशिका विभाजित होने के बाद पुनः पूर्ण रूप धारण कर लेती है, लेकिन स्टेम कोशिका के अलावा जो अन्य कोशिकाएं होती हैं, अगर उनका डिवीजन किया जाता है, उनको विभाजित किया जाता है, तो वो विभाजित होने पर उनमें टूट फूट हो जाती है, क्षतिग्रस्त हो सकती हैं। स्टेम कोशिका के साथ में ऐसा नहीं होता है, उनको विभाजित करने के बाद फिर दोबारा से वे अपने पूर्ण रूप में आ जाती हैं। तो स्टेम कोशिका से शरीर के किसी अंग की कोशिका तैयार की जा सकती है।
और ये कहाँ कहाँ से मिल सकती है स्टेम कोशिका? तो ये गर्भनाल का जो ब्लड होता है वहाँ से ली जा सकती है, दांत से ली जा सकती है, बोन मैरो अस्थि मज्जा जो होती है यहाँ से ली जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें, चाहे गर्भनाल का रक्त हो, दांत हो, अस्थि मज्जा हो, ये स्टेम कोशिकाओं के सोर्सेज के रूप में देखे जा सकते हैं और इन पर कोई विवाद भी नहीं है। चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में विभिन्न रोगों के निदान के लिए स्टेम कोशिका का यूज किया जाता है और स्टेम कोशिकाओं से एक संपूर्ण भ्रूण का निर्माण हो सकता है। विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये 5 जून को मनाया जाता है, आप सभी जानते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1972 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन आयोजित किया गया था, वहीं पर इस दिवस को मनाने का निर्णय लिया गया था। पहली बार ये 1974 में मनाया गया और जब पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था तो उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी केवल एक पृथ्वी। और अभी वर्ष 2023 के लिए विश्व पर्यावरण दिवस की थीम क्या है? Beat plastic pollution. Next question है, कथन दे रखा है, प्रदूषण मित्रवत क्रियाकलापों की रोकथाम और नियंत्रण करने के लिए प्रशासनिक इच्छा की आवश्यकता होती है। कारण दे रखा है कि जन मित्रवत पर्यावरण जो है वो कैसे डेवलप होता है? अंतर्सृजन और रख रखाव विषयक प्रयासों की सफलता पर। यानी अगर आप चीज़ों का रख रखाव ठीक तरीके से करेंगे, अपने आसपास के वातावरण को जो है अपनी तरफ से एक तरीके से कह सकते हैं उसको साफ रखने के लिए क्रिएटिव चीज़ें करते रहेंगे, तो तभी जो है हम आ, कह सकते हैं लोगों का जो हितैषी पर्यावरण होता है उसका निर्माण कर सकते हैं। तो कथन और कारण दे रखें, कथन जो है और कारण जो है दोनों सही हैं और कारण जो है कथन की सही रूप से व्याख्या करता है। मृदा प्रदूषण औद्योगिक प्रदूषण की अपेक्षा ज़्यादा खतरनाक होता है। कारण क्या है कि जो उर्वरक होते हैं, कीटनाशक होते हैं, वो भोजन श्रृंखला में प्रवेश कर जाते हैं। जैसे आप देखते हैं खेतों में बहुत प्रकार के जो है रासायनिक उर्वरक खेतों में डाले जाते हैं उत्पादन को बढ़ाने के लिए। तो जब ज़्यादा मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है तो वहाँ से जो भी चीज़ें, खाने योग्य चीज़ें हम घरों में लेकर के आते हैं जो कि खेतों में उगाई जाती हैं, तो मिट्टी कहीं ना कहीं धीरे धीरे जहरीली होती चली जाती है इन उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से। और वे कीटनाशक या उर्वरकों के जो पार्टिकल होते हैं वो कहीं ना कहीं हमारी भोजन श्रृंखला में भी यूज़ कर जा प्रवेश कर जाते हैं। तो इसी वजह से कह सकते हैं कि जो मृदा प्रदूषण है वो कहीं ना कहीं औद्योगिक प्रदूषण की अपेक्षा ज़्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि हम वहाँ पर जो हानिकारक चीज़ें हैं उनको डायरेक्टली कंज्यूम कर जाते हैं। तो ए और आर दोनों सही हैं और आर जो है ए की सही रूप से व्याख्या है। रोज़मर्रा के इस्तेमाल में लाए जाने वाले निम्न में से किस पौधे का फल वाला भाग उपयोग में लाया जाता है? तो सौंफ जब हम यूज़ करते हैं, सौंफ जो घरों में यूज़ होती है, सौंफ जो है ये पौधे का क्या होता है? फल होता है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखते हैं, जैसे इसमें ऑप्शन में दे रखा है खस, तो खस क्या होता है? खस की जड़ों को यूज़ किया जाता है। खस की जड़ों से एक प्रकार का तेल निकाला जाता है और उस तेल का यूज सौंदर्य प्रसाधनों में, अरोमा थेरेपी में, हर्बल स्किन केयर के लिए इस तेल का यूज़ करते हैं। इसके रेशेदार जो गुण होते हैं खस के, इसे हस्तशिल्प और रस्सियों के लिए भी उपयोगी बनाते हैं। इसके अलावा शतावर जो ऑप्शन में दे रखा है, शतावर की जड़ों का उपयोग जो है विभिन्न प्रकार की दवाइयों में किया जाता है। चार भारतीय अंतरिक्ष प्रोग्रामों के कार्यान्वयन का सही कालानुक्रम आपको देखना है। ये चार जो है भारतीय अंतरिक्ष प्रोग्रामों के नाम दे रखे हैं, तो क्रम से लगाने हैं। तो दूसरा वाला जो ऑप्शन है इसमें सही है, ऑलरेडी मैंने क्रम में लगा रखा है। अब इसके बारे में जानते हैं कि जैसे एप्पल हो गया, स्टेप हो गया, साइट हो गया या टेल्स हो गया, तो ये जो है कब कब जो है निर्मित करे गए थे, कब कब इनका संचालन हुआ था, उसके बारे में जानते हैं। तो T E R L S, इसका मतलब क्या है, इसका पूर्ण रूप देखिए सबसे पहले, इसको बोलेंगे Thumba equatorial rocket launching station, Thumba equatorial rocket launching station T E R L S, ये उन्नीस सौ बासठ में निर्मित हुआ था। साइट की बात करेंगे, इसका पूर्ण रूप है satellite instruction television experiment programme, ठीक है। इसका संचालन 1975 में नासा और इसरो द्वारा संयुक्त रूप से किया गया था। स्टेप की बात करेंगे तो सैटेलाइट टेलीकम्युनिकेशन एक्सपेरिमेंट प्रोजेक्ट, इसको 1977 में प्रारंभ किया गया था। और एप्पल की बात करेंगे तो एप्पल का पूर्ण रूप है एरियन पैसेंजर पेलोड एक्सपेरिमेंट। इसका प्रक्षेपण एरियन रॉकेट से 19 जून 1981 को फ्रेंच गुयाना के कोरू अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र से किया गया था। तो इनके बारे में जो भी अतिरिक्त जानकारी है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। <clears throat> ज्ञानदीप शिक्षा योजना उत्तर प्रदेश में कब स्टार्ट की गई थी? तो ये सितंबर 2002 में ज्ञानदीप योजना स्टार्ट की गई थी। उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी एस सी ई आर टी की स्थापना की गई थी। उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन 1972 में किया गया और 1972 में ही माध्यमिक शिक्षा निदेशालय और उच्च शिक्षा निदेशालय का भी गठन किया गया था। प्रसिद्ध नौचंदी मेला हिंदू मुस्लिम भाईचारे का प्रतीक, जहां देवी नौचंदी का मंदिर और बड़े मियां की मजार स्थित है। ये प्रतिवर्ष कहाँ पे लगता है? तो ये मेरठ में लगता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख मेले हैं वो भी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिए, जैसे बटेश्वर मेला, ये कहाँ लगता है? आगरा में लगता है। ये कुछ ऐसे मेले हैं जो पिछले कुछ वर्षों में लगातार पूछे गए हैं। ददरी मेला ये बलिया में लगता है कार्तिक पूर्णिमा को। गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़ में लगता है, ये भी कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। हरिदास जयंती मेला ये निधिवन वृंदावन में लगता है मथुरा में। देवा शरीफ मेला ये बाराबंकी में लगता है कार्तिक के महीने में। श्रृंगी रामपुर मेला जो है ये फर्रुखाबाद का मेला है, दशहरा और कार्तिक पूर्णिमा के दिन इसका आयोजन होता है। देवी पाटन मेला जो है ये बलरामपुर में लगता है। बिरहा लोक संगीत ये कहाँ की विशिष्टता है? तो ये विशेष रूप से पूर्वी उत्तर प्रदेश में देखा जाता है बिरहा लोक संगीत।
इसके अलावा कजरी जो होता है ये वर्षा ऋतु का लोकगीत है। <clears throat> कजरी की उत्पत्ति मिर्जापुर में मानी जाती है और थोड़े बहुत अंतर के साथ में, मतलब इसमें थोड़े बहुत बदलावों के साथ में ये पूर्वांचल के वाराणसी, इलाहाबाद, अवध और गोरखपुर में भी गाई जाती है। सोहर का नाम जब आता है तो सोहर जो है ये पूर्वांचल, विशेष रूप से अवध का प्रसिद्ध लोकगीत है। और झूला, होरी, फाग, रसिया ये ब्रज क्षेत्र में गाए जाते हैं। हरदौल और पंवारा जो है ये बुंदेलखंड क्षेत्र का लोकगीत है। उत्तर प्रदेश में पहला सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पे स्थापित किया गया था? तो ये लखनऊ में स्थापित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तर प्रदेश में जनजातीय समाज में आर्थिक परिवर्तन लाने के लिए उत्तरदायी हैं? मतलब जो भी शेड्यूल्ड ट्राइब सोसाइटी होती हैं, जनजातियां जो होती हैं, उस समाज में आर्थिक रूप से परिवर्तन किन चीज़ों की वजह से लाया जा सकता है? सबसे पहली चीज़ एजुकेशन, सही बात है, एजुकेशन होगी तो कहीं ना कहीं चीज़ों के बारे में लोगों को पता चलेगा, वो जागरूक होंगे और कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से अपने समाज को सुदृढ़ करने में भी सक्षम होंगे। इसके अलावा सरकार के द्वारा जनजाति विकास परियोजनाएं उनके लिए चलाई जाएं, ये भी कहीं ना कहीं उनके जीवन में आर्थिक परिवर्तन ला सकती हैं। नौकरियों में उनको आरक्षण दिया जाए और बड़े और नगरीय बाजारों में भी आवागमन करने लग जाएं, तो इससे कहीं ना कहीं क्या होगा, जनजाति समाज में आर्थिक परिवर्तन होगा। तो चारों की चारों चीज़ें जो है इसके लिए उत्तरदायी हैं। तो एक दो तीन चार, चौथा वाला ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? ये 26 जुलाई को मनाया जाता है कारगिल विजय दिवस। ये जो कारगिल विजय दिवस है ये ऑपरेशन विजय के सफल समापन का प्रतीक है, जिसने नियंत्रण रेखा पर तीन महीने के युद्ध को समाप्त किया था। कारगिल युद्ध मई और जुलाई 1999 के बीच जम्मू कश्मीर के कारगिल जिले में पाकिस्तानी सशस्त्र बलों के खिलाफ हुआ था और भारतीय सेना ने 26 जुलाई 1999 को मिशन को सफल घोषित कर दिया था। भारतीय सेना दिवस की बात करेंगे तो ये 15 जनवरी को मनाया जाता है प्रतिवर्ष। और इस दिन क्या हुआ था? इसी दिन जनरल के एम करियप्पा 1949 में भारतीय सेना की कमान संभालने वाले पहले भारतीय बने थे। भारतीय नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। और 4 दिसंबर को क्या हुआ था? इसी दिन भारतीय नौसेना ने पाकिस्तान के हार्बर पर ऑपरेशन ट्राइडेंट को, ये नाम याद रखेंगे, ऑपरेशन ट्राइडेंट को सफलतापूर्वक अंजाम दिया था। भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन क्या हुआ था? इस दिन भारतीय वायुसेना को आधिकारिक तौर पर 1932 में यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स के सहायक बल के रूप में स्थापित किया गया था। सुमेलन कीजिए। सचिन किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। वाईचुंग भूटिया ये फुटबॉल से संबंधित हैं। धनराज पिल्ले ये हॉकी के खिलाड़ी रहे हैं। महेश भूपति का संबंध किससे है? टेनिस से है। कथकली ये कहाँ का नृत्य है? ये आपका केरल का नृत्य है। कुचिपुड़ी ये आंध्र प्रदेश का नृत्य है। कथक उत्तर प्रदेश का नृत्य है और भरतनाट्यम तमिलनाडु का नृत्य है। फाख्ता जो होता है डोव, जिसको सफ़ेद कबूतर भी कहा जाता है, ये किसका प्रतीक होता है? ये शांति का प्रतीक होता है।
डीजल इंजन निम्न में से कहाँ पे बनाए जाते हैं? तो ये मडुआडीह में बनाए जाते हैं, वाराणसी में। वाराणसी के निकट मडुआडीह में रेलवे के डीजल इंजन बनते हैं। चितरंजन, जिसका नाम ऑप्शन में दे रखा है, ये पश्चिम बंगाल में, यहाँ पर विद्युत चालित इंजन बनाए जाते हैं। पेरम्बूर तमिलनाडु और कपूरथला में, कपूरथला पंजाब में है, पेरम्बूर तमिलनाडु में, इन दोनों स्थानों पर रेल के कोच बनाए जाते हैं, डब्बे बनाए जाते हैं। भारतीय रेल को कितनी जोन्स में बांटा गया है, कितनी रेलवे मेखलाओं में बांटा गया है? तो 18 जोन्स में इसको डिवाइड किया गया है। भारत में पहली ट्रेन किसके टाइम पे चली थी? लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बंबई से थाने 34 किलोमीटर के मार्ग पर इसको प्रारंभ किया गया था। भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ। और यहाँ से दो इंपॉर्टेंट डेटा हैं, इनको देख लीजिएगा। प्रति इकाई क्षेत्रफल के लिए, क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं, प्रति इकाई क्षेत्रफल के लिए रेल मार्ग सबसे ज़्यादा किस स्टेट में है? पंजाब में है। और सबसे कम किस स्टेट में है? जम्मू कश्मीर में है। और प्रति इकाई जनसंख्या के हिसाब से रेल मार्ग देखे जाएँ तो गुजरात में सबसे ज़्यादा है और त्रिपुरा में सबसे कम है। ठीक है, क्षेत्रफल के हिसाब से पंजाब में सबसे ज़्यादा है और जनसंख्या के हिसाब से गुजरात में सबसे ज़्यादा है। भारतीय न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी एनसीए, जिसका गठन 2003 में किया गया था, इसकी इसका जो सर्वोच्च नियामक होता है, रेगुलेटर होता है, वो कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, याद रखेंगे। ईमेल का जन्मदाता किसे माना जाता है? रे टॉमलिंसन को, ये कई बार पूछा गया है। पुस्तक अग्नि की उड़ान, विंग्स ऑफ फायर, ये किसका जीवन व्रत है? तो ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का जीवन व्रत है। इसके अलावा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की कुछ अन्य रचनाएं भी हैं, जैसे India 2020 a vision for the new millennium, इसके अलावा माई जर्नी और ignited minds unleashing the power within India, ये सारी चीज़ें भी इन्होंने लिखी हैं। अरविंदो आश्रम कहाँ पे स्थित है? तो ये पौंडीचेरी में स्थित है। अतिरिक्त जानकारी यहाँ से देखते हैं। अरविंद घोष, जिनको श्री अरविंदो भी कहा जाता था, इनका जन्म कलकत्ता में 15 अगस्त अठारह सौ बहत्तर को हुआ था। ये अनुशीलन समिति के एक सदस्य थे और ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए क्रांतिकारी हिंसा का समर्थन करते थे। अरविंदो को गिरफ्तार कर लिया गया और 1908 में अलीपुर बम कांड में उन पर मुकदमा चलाया गया। तो ये अलीपुर बम कांड से भी रिलेटेड थे, जो कि 1908 में हुआ था। अंततः इनको मुक्त कर दिया गया, जिसके बाद इन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया और आध्यात्मिक पथ को चुनने के लिए पांडिचेरी चले गए और इन्होंने 1926 में पांडिचेरी में ही अरबिंदो आश्रम की स्थापना की थी, जिसके बारे में यह प्रश्न था। इसके अलावा इनके कुछ साहित्यिक कार्य भी हैं। इन्होंने द लाइफ डिवाइन की रचना की है और the synthesis of yoga and Savitri, इनकी रचना भी अरविंदो घोष के द्वारा की गई है। सूर्य मंदिर कहाँ पे स्थापित है? तो ये कोणार्क में है। कोणार्क का जो सूर्य मंदिर था ये पूर्वी गंग राजवंश के राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा बनवाया गया था। तेरहवीं शताब्दी की ये संरचना है।
इसके अलावा एक सूर्य मंदिर गुजरात के मोढेरा में भी है, इसको भी आप याद रखें। मोढेरा में जो सूर्य मंदिर है गुजरात में, ये ग्यारहवीं शताब्दी की शुरुआत में बना था और 1026 में सोलंकी राजवंश के राजा भीमदेव प्रथम के द्वारा बनवाया गया था मोढेरा का मंदिर। इसके सामने एक विशालकार आयताकार सीढ़ीनुमा कुंड है जिसे सूर्य कुंड कहा जाता है, जो शायद भारत का सबसे भव्य मंदिर कुंड है और हर साल विषुव के समय, इक्विनॉक्स के समय सूरज सीधे इस केंद्रीय मंदिर में चमकता है। और आज का अंतिम प्रश्न, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन का प्रारंभ किया गया था जो अप्रैल 2005 में स्टार्ट किया गया था। ग्रामीण जनसंख्या विशेष रूप से कमजोर समूहों को सुलभ, सस्ती और गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करने के लिए 12 अप्रैल 2005 को राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन स्टार्ट किया गया था। ये मिशन, ये डेटा इंपॉर्टेंट है, ये किस पंचवर्षीय योजना के दौरान प्रारंभ किया गया था? तो ये दसवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान इसको स्टार्ट किया गया था। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1 मई 2013 को अपने निर्णय के माध्यम से व्यापक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, नेशनल हेल्थ मिशन के एक उप मिशन के रूप में राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन और राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन को प्रारंभ करने की मंजूरी दी थी 2013 में। ठीक है, तो ये हो गया आज का सेशन। आशा करता हूँ आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। क्लास अगर पसंद आता है तो इसको अपने मित्रों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।